तो नमस्कार, मैं हूं अनीश कुमार सिंह। तो आप लोगों को मैं बता दूं, यहाँ पे इंडिया वर्सेस यूएसए की फाइटर जेट top 5 पे कंपेयर होने वाली है। कौन हम लोग का स्ट्रांग है, किसका बजट ज़्यादा है। तो आप लोग नए हैं तो SUBSCRIBE कर दो ताकि study2 swag का हर नोटिफिकेशन current affairs आप लोग के पास सही समय पहुंच जाए। तो चलिए टॉपिक पे बात करते हैं। तो नंबर वन पे बात करें ना इंडिया का, तो Sukhoi S U thirty M K I, ये रूस द्वारा बनाया गया था एक फाइटर जेट, जो कि इंडिया ने हम लोग अपने ने वायुसेना के लिए यूज़ के लिए उपयोगी के लिए ख़रीद लिया। और देखो यार, इस फाइटर जेट में ना रोलर मल्टी टैलेंट है, मतलब इसे मल्टी मतलब बहुत मतलब रोलर मल्टी फाइटर जेट है। अभी एक क्यों है, क्योंकि कई हथियार के साथ कई मतलब कई सेंसर के साथ लेस है, इसलिए इसको मल्टी रोलर फाइटर जेट कहा जाता है। ये डुअल इंजन है, इसका मैक्सिमम स्पीड दो मैक है पर सेकेंड। ये विभिन्न प्रकार के हथियार के साथ इसको लेस किया जा सकता है। अब इसका कीमत देखो यार, कीमत जो बनाने की पड़ी थी ना हम लोग को ख़रीदने की पड़ी थी एक सौ छियालीस पॉइंट टू करोड़ रुपीज़ पड़ी थी। यह यार बहुत ज़्यादा है, मतलब एक सौ छियालीस कम नहीं है। और ये बता दूँ ना, ये पुतिन के समय हमारे मोदी जी ने लॉकडाउन के समय ख़रीदा था। इसको आप लोगों ने सुना ही होगा, आप लोग इसको सब जानते हैं जब खरीदा गया था। ये पूरे इंडिया में पूरे सोशल मीडिया में फेमस हो गया था। तो यूएसए की बात करें तो पहले नंबर पे यूएसए की जो आती है Lockheed Martin F thirty five it Lightning two, ये फिफ्थ जनरेशन की एक स्टील फाइटर जेट है जिसका इस्तेमाल वायुसेना मतलब यूएसए की वायुसेना, नौसेना और मरीन कॉर्प्स द्वारा किया जाता है। इसका मैक्सिमम स्पीड मैं बता दूँ ना 1.6 मैक है। ये हवा से हवा तो बात कर ही सकता है और साथ साथ हवा से ज़मीन भी ये मिशन में लड़ सकता है। इसको इस तरह डिज़ाइन किया गया था यार। देखो डिज़ाइन इस तरह कर देना ही सबसे अच्छी बड़ी कामयाबी है। अब ये देखो कीमत इसको बनाने में आठ सौ चौरासी करोड़ रुपये लगे थे, क्योंकि देखो यार यूएसए में चलता है डॉलर, हमारा पास चलता है रुपीस। तो यूएसए की हर चीज़ हम लोग हम लोग अगर रुपीस में चेंज करें तो महंगी पड़ती है, उसी लिए यहाँ अभी आठ सौ चौरासी रुपये करोड़ इसकी बजट पड़ गई इंडियन रुपीस में। तो सेकंड नंबर में बात करें इंडिया की ना, तो दसल्ट Mirage 2000 ये एक फ्रांस द्वारा बनाया गया था 1980 में ना, हम लोग इंडियन एयरफोर्स वायुसेना द्वारा खरीद लिया था कि भाई लाओ मैं भी अपना यूज़ करूँगा, मुझे ज़रूरत है। और इसका अधिकतम मैक्सिमम स्पीड की बात करें 2.2 मैक है पर सेकेंड। ये कहीं भी लड़ सकता है, इस तरह इसको डिज़ाइन किया गया था कि हवा में बहुत अच्छी तरह से लड़ सकता है, बिना इसका स्पीड भी ज़्यादा है, सब कुछ ज़्यादा है, अच्छे से लड़ भी सकता है। इसको बनाने का जो फ्रांसीसी कंपनी ने बनाया था, उसको जो साइंटिस्ट बनाए थे, सबसे हाई पोस्ट के साइंटिस्टों ने बनाया था इसको। और इसको जो बनाने की कीमत हम लोग खरीदे थे, खरीदने की कीमत 133 करोड़ रुपए पड़ गई थी। उसी तरह यूएसए की दूसरे नंबर की बात करें विंग F15 Eagle, अब देखो यार फोर्थ जनरेशन का ये फाइटर जेट थी यूएसए की, और ये 1970 में यूएसए ने खुद बनाया था अपने वायुसेना के साथ के लिए। अब इसकी अधिकतम स्पीड, मैक्सिमम स्पीड की बात करें 2.25 मैक है। ये मतलब वायु से साथ श्रेष्ठ मतलब अच्छे तरह से लड़ सकता है, कैसे भी लड़ाओ ये लड़ लेगा, किस तरह भी आओ इसके साथ कोई भी फाइटर जेट भिड़े ये भिड़ जाएगा। भाई यूएसए की है, इसमें खासियत यही है कि वायु के साथ ही एक सक्षम लड़ाई कर सकता था। अब एक कीमत इसके बात बता दें, इसको बनाने की रकम जो बजट थी छः सौ बावन करोड़ रुपए थी। ये कम नहीं है, बहुत ज़्यादा है। उसी तरह हम लोग थर्ड नंबर पे थोड़ा इंडिया के देख लें तो थर्ड नंबर पे मिल्कोय मिग ट्वेंटी एम। आप लोग MiG 29 के नाम से सुने होंगे, तो मिल्क्योन MiG 29 पूरा नाम है। ये रूस के द्वारा लड़ाकू फाइटर जेट था, मतलब ये लड़ने वाला फाइटर जेट था। इसको 1900 दशक में हम लोगों ने भारतीय वायुसेना के साथ जोड़ दिया था, हमारे इंडिया वायुसेना इंडियन एयरफोर्स के साथ इसको जोड़ दिया था। इसका अधिकतम स्पीड देखो यार 2.25 मैक है पर सेकेंड। अब ये क्यों है देखो यार, क्योंकि देखो इसको इस तरह बनाया गया था ना, इसका स्पीड इतना कर दिया गया था कि हवा से हवा बात कर सकता था और हवा से ज़मीन भी लड़ सकता था। और इसके जो बनाने की रकम है 91 करोड़ रुपीस थी, मतलब इसको ख़रीदा गया था 91 करोड़ रुपीस में। अब देखो यार ये बहुत कम है, फिर भी ये स्ट्रॉन्ग है, हमारे थर्ड नंबर पे आता है। उसी तरह यूएसए का भी देख लेते हैं। भाई देखो यूएसए का हर फाइटर जेट की कीमत ज़्यादा होगी, क्योंकि मैं पहले ही बता दिया वहाँ पे डॉलर पे चलता है और हम लोग के पास रुपीस में आता है, तो उसके हम लोग नज़रिया पे यूएसए की ज़्यादा रकम वाली हर चीज़ हो जाती है। तो थर्ड नंबर पे आता है Lockheed Martin F twenty two Raptor. F twenty two Raptor के नाम से सुना होगा आप लोगों ने। यह फिफ्थ जनरेशन की एक स्टील फाइटर जेट है। यह वर्तमान में वायुसेना के साथ उपयोग किया जाता है, अभी भी इसको यूएसए ने यूज करती है अपनी वायुसेना में। और इसका अधिकतम स्पीड ना मैक्सिमम स्पीड 2.25 मैक है। और देखो अब ये ऐसा है ना, जो मैं बताऊं सेकेंड नंबर में बताया था यूएसए की कि ये वायु के साथ ही लड़ सकता है, ये भी जो थर्ड नंबर में आता है इसको इस तरह ही डिज़ाइन किया जाता है कि ये वायु के साथ ज़्यादा अच्छे से लड़ सकता है। और इसका जो रकम थी बनाने की रकम है, इसको खरीद सकता है 117 करोड़ रुपीस को पड़ेगा इंडियन रुपीस में। तो फोर्थ नंबर पे आता है HAL Tejas. यह हिंदुस्तान के द्वारा ही बनाया गया था, मतलब हम लोग इंडिया के द्वारा ही बनाया गया था एक फाइटर जेट है। तो उस समय देखो यार हम लोग खुद का एक बनाए थे HAL Tejas, ये इंडिया में ही बनाया गया था। इसकी अधिकतम स्पीड यानी मैक्सिमम स्पीड की बात की जाए 1.8 मैक है, मतलब इतना स्पीड पकड़ सकता है। और ये देखो यार ये कम नहीं है, क्योंकि इतना ही स्पीड ना ये हवा से हवा बात कर सकता है और हवा से ग्राउंड भी बात कर सकता है, और लड़ने में भी ये सक्षम था। इसको इस तरह ही डिज़ाइन किया गया था। और इसको जो बनाने की कीमत ना पड़ गई थी, मैं बता दे रहा हूँ, क्योंकि देखो यार इंडिया में खुद बनाया था तो रकम तो बढ़ेगी। 650 करोड़ रुपए इसका सिर्फ बनाने की रकम पड़ गई थी। भाई ये कम नहीं है, बहुत ज़्यादा है। और यहीं पे फोर्थ नंबर पे यूएसए की बात करें, General Dynamics F sixteen fighting Talon.
यह फोर्थ जनरेशन की एक फाइटर जेट है जो 1970 में अमेरिका अपने वायुसेना के साथ जोड़ दिया था, यूएसए ने अपने एयरफोर्स के साथ जोड़ दिया था। इसकी अधिकतम मैक्सिमम स्पीड की बात करें ना, टू मैक है पर सेकेंड। और ये देखो यार, हर जगह ये लड़ने के लिए ये फेमस था, हर जगह ये लड़ सकता था। और इसका जो रकम था बनाने की बजट थी दो सौ बयालीस करोड़ रुपये थी इंडियन रुपीस में। अब भाई यूएसए की है तो बढ़ेगी रकम तो ज़्यादा ही होगी। तो इसी तरह हम लोग देखें फाइव नंबर पे ना, तो फाइव नंबर पे इंडिया का आता है Boeing F A eighteen E F super Hornet. भाई नाम जितना ज़्यादा है उतना इसका रकम भी ज़्यादा है। हालांकि ये जो भारतीय वायुसेना अब ये यूज़ नहीं कर रही है, फिर भी ये फिफ्थ नंबर पे आता है क्योंकि इस तरह इतना स्ट्रॉन्ग था ना। अब देखो यूज़ नहीं कर रही क्योंकि ये अमेरिका का बनाया हुआ एक फाइटर जेट था जिसको हम लोगों ने ख़रीदा था, या आ, मतलब ये M M R C A के अंडर में आता था। अब हम लोग इसको ख़रीद लिया, इसका स्पीड मैक्सिमम स्पीड 1.8 मैक था, मतलब कम था लेकिन अच्छा था स्पीड। अब ये कई मिशन में ये सक्षम हुआ है, कई सीजन में, कई मिशन में हम लोग इसको इससे लड़े हैं और यूज हुआ, हम लोग सफलतापूर्वक इससे लड़े हैं। अब देखो भाई इसको अब बंद किस लिए कर देगा, क्योंकि इस पर ज़्यादा दिन हम लोग भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि अमेरिका का है, अमेरिका भी कब धोखा दे दे ये नहीं कोई जानता, क्योंकि ये अमेरिका हर लोगों को धोखा देता है, चाइना को चाहे पाकिस्तान को, हर चीज़ को धोखा दे चुका है। इससे इंडिया अब धोखे में नहीं आने वाला है, इसलिए इसको हम लोग यूज़ करना बंद कर दिए हैं। और इसकी जो कीमत पड़ी थी हम लोग खरीदे थे 502 करोड़ रुपये में इसको खरीदे थे। भाई ये बनाया गया था यूएसए में, और यूएसए की जानते हैं ये आपको डॉलर में होती है, और ये आते आते इंडिया में इसको रजट बजट बढ़ जाती है। अब भाई देखो हम लोग का स्ट्रॉन्ग जीडीपी तो हो ही रहा, अब हम लोग खुद का भी बना सकते हैं आने वाले समय में फाइटर जेट। और देखो फिफ्थ नंबर पे यहाँ M C Donald Douglas F A eighteen Hornet U S A की है, जो फोर्थ जनरेशन के फाइटर जेट है, जिसका इस्तेमाल अब उन्नीस सौ दस अस्सी के इस्तेमाल में किया गया था, और ये अपने वायुसेना और मरीन कॉप्स के साथ जोड़ दिया था। मतलब Donald Douglas F A eighteen Hornet को मरीन कॉप्स भी यूज करती थी अपने लड़ाई के साथ। अब देखो यार जो सेल्फ डिफेंस की इसकी जो लड़ाकू विमान है ना, ये काफ़ी स्ट्रांग होती है, इसमें कोई गुंजाइश नहीं है कि ये कमज़ोर होती है। भाई देखो जो भी टक्कर लेगा वो धूल में मिल जाएगा, मैं बता दे रहा हूँ। इसकी अधिकतम मैक्सिमम स्पीड की बात की जाए 1.8 मैक है। सोचो यार ये हवा से बात कर ही सकता है और साथ साथ ज़मीन से भी बात कर सकता है। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि ये कमज़ोर है, इसकी बताऊँ, इसकी तो बनाने की कीमत ना बता दे रहा हूँ 224 करोड़ रुपये पड़ गई थी। और इसको बनाया गया था कब, पहले समय 1978 और 1980 में एयरफोर्स के साथ और मरीन कॉप्स के साथ उतार दिया गया था यूएसए में। तो मैं आपको यहाँ साथ एक साथ स्कीम भी जोड़ दूँ कि आप लोग सब्सक्राइब कर दो, कोई रकम नहीं लग रहा सब्सक्राइब करने में, ताकि आप लोग बस नोटिफिकेशन पहले नंबर पहले समय सही टाइम पे आ जाए। तो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट डे के साथ न्यू current affairs के साथ।